नमस्कार दोस्तों, स्वागत है इस वीडियो में। यह वीडियो देखना वही कंटिन्यू करे जिनमें सच्चाई के लिए लड़ने की और सच्चाई जानने की हिम्मत हो। बाकी लोग इस वीडियो को पॉज करके निकल सकते हैं। 14 जून 2020 दोपहर का समय था। खबर आती है कि मशहूर कलाकार सुशांत सिंह राजपूत ने खुद की जान ले ली पंखे से लटक के। पूरे देश में हाहाकार मच जाता है। रीजन निकल के आता है डिप्रेशन। बहुत सारे बॉलीवुड के कलाकारों ने डिप्रेशन के ऊपर पोस्ट करते हुए डिप्रेशन बुरी चीज़ है, आदमी का जीवन खा जाती है और फलाना फलाना बातें कही। क्या आप हंड्रेड परसेंट श्योर हो कि सुशांत सिंह को डिप्रेशन था? था तो क्या रीजन था डिप्रेशन का? बिना कुछ जाने आपने नाम दे दिया डिप्रेशन। जबकि सुशांत सिंह के करीबी दोस्त कहते हैं कि सुशांत कभी हार मानने वालों में से था ही नहीं। जो बंदा 11 इंजीनियरिंग के एंट्रेंस टेस्ट एग्ज़ाम क्लियर कर चुका है वो, और national olympiad winner in physics में रहा हो, वो कैसे खुद को खत्म कर सकता है? वो कैसे हार मान सकता है? ये कुछ बातें हजम नहीं हो रही थी। पहले तो डिप्रेशन का राग नापा गया, फिर नेपोटिज्म का। सोशल मीडिया पे फलाना फलाना बातें चली। समझ में ये नहीं आ रहा था कि डिप्रेशन का रीजन क्या है, जबकि वो सब कुछ छोड़ के ऑर्गेनिक फ़ार्मिंग करना चाहते थे। इस केस की, इस केस की दिशा तब बदली जब सुशांत के लाचार और बेबस पिता ने बिहार पुलिस में एफआईआर दर्ज करवाया रिया के खिलाफ। और शक यकीन में बदला जब मुंबई पुलिस ने बिहार पुलिस को अवॉइड करना शुरू किया। अगर मुंबई पुलिस ने इन्वेस्टिगेशन सही से किया है तो वो डर किसके लिए रही थी? किसे बचाना चाहती है मुंबई पुलिस? सुशांत के दोस्तों के पूछताछ के बाद एक बात तो क्लियर हो गई कि सुशांत की एक्स मैनेजर दिशा और सुशांत की मौत का कुछ ना कुछ तो कनेक्शन ज़रूर है। क्योंकि दिशा की मौत के बाद सुशांत प्रेस मीटिंग करना चाहते थे। सवाल ये उठता है, क्या सुशांत दिशा के मौत का सच जानते थे? क्या उस सच को छुपाने के लिए सुशांत सिंह को मारा गया? क्या बड़े बड़े लोगों को बचाने की कोशिश चल रही है? क्या ये बड़े बड़े लोग कानून से भी बढ़कर है? अगर आज हम सुशांत सिंह के मौत को हल्के में जाने दिया तो ये घटना कल मेरे या आपके साथ भी हो सकती है। किसी भी आम आदमी के साथ भी हो सकती है।
एक बात याद रखिए, ये डेमोक्रेटिक कंट्री है। अगर आप और हम चाहे तो कोई आदमी कितना भी बड़ा हो, उसकी पहुँच कितनी भी बड़ी हो, अगर उसने क्राइम किया है तो जेल के सलाखों के पीछे जा सकता है। बस इस आग को ठंडे मत होने दीजिए। वीडियो के अंत में बस मैं इतना कहना चाहता हूँ और इतनी ही विनती करना चाहता हूँ आप लोगों से, हम इस कोरोना के चलते खुल के प्रोटेस्ट तो कर नहीं सकते, लेकिन एक चीज़ ज़रूर कर सकते हैं। हमारे हर एक सोशल मीडिया पोस्ट में hashtag Justice For Sushant Singh और जस्टिस फॉर दिशा ऐड करना मत भूलिए, क्योंकि आपका हर एक पोस्ट उन बड़े बड़े लोगों पे प्रेशर क्रिएट करेगा, उन क्राइम किए हुए लोगों पे प्रेशर क्रिएट करेगा और इन्वेस्टिगेशन सही दिशा में चलेगी। और आपका हर एक पोस्ट इस खुलासे के पीछे, इस खुलासे के करीब एक बढ़ता कदम होगा। मिलते हैं अगले वीडियो में एक नए अपडेट के साथ।